सेवाओं का हमारा स्वरूप कैसा हो, सेवाओं को हम सफल कैसे करें, सेवाओं में हमारा अधिक से अधिक पुण्य जमा हो, हमारी सेवाएं फलीभूत हों, दूसरों को वो मिल सके जिसके लिए हम सेवा कर रहे हैं, क्या करना चाहिए, इस सेवा को सफल कैसे करें, इन सेवाओं में किन किन चीजों का ध्यान रखें। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आप सबको कहना चाहता हूं। बहुत जगह सेवाओं में तुष्टीकरण की नीति अपनाई जाती है, यानी भाई इसको भी संतुष्ट करना, उसको भी संतुष्ट करना, इसके आगे रखो, इसको आगे करो नहीं तो ये नाराज हो जाएगा, इसको ये चांस दो तब ये खुश रहेगा, नहीं तो सेवाओं में भी घन पड़ जाएगा। ये सब सेवाओं के सुंदर स्वरूप नहीं हैं। तुष्टीकरण की नीति नहीं। सेवाओं को यदि हम सफल करना चाहते हैं तो योग्य व्यक्तियों को उचित सेवा मिलनी चाहिए। जब हम अयोग्य व्यक्तियों को बड़ी सेवा दे देते हैं तो असफलता का द्वार खोल देते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, तुष्टीकरण नहीं। और साथियों को भी स्वयं संतुष्ट रहना चाहिए, उन्हें भी खुश होना चाहिए कि योग्य व्यक्ति को उचित जगह मिल रही है तो ये कार्यों की सफलता है। अंडरलाइन करें सभी। स्वार्थ को छोड़कर ईश्वरीय कार्य को मुझे सफल करना है, ये लक्ष्य सभी को बना लेना चाहिए। लेकिन पहले स्वार्थ मेरा, मुझे जगह मिले तो मैं कार्य करूं, ये सेवा नहीं विघ्न है। तो हम सभी बाबा की सेवा में उपस्थित हैं। बाबा शब्द का हम प्रयोग करते हैं भगवान के लिए। हम बाबा की सेवाओं में उपस्थित हैं। बहुतों ने अपना जीवन अर्पित कर दिया और बहुत कर रहे हैं। लोगों को आश्चर्य होता है जो समीप आकर गहराई से देखते हैं कि कितनी हजारों कन्याओं ने पवित्रता धारण करके, ब्रह्मचर्य की प्रतिज्ञा करके, अच्छी अच्छी एजुकेशन लेके, नौकरी न करने के संकल्प के साथ सेवाओं में अपने को अर्पित कर दिया। कितना जबरदस्त प्यार है ये भगवान के लिए, कैसी समर्पण भावना है। शायद संगम युग के अलावा इतनी बड़ी संख्या में ये समर्पण भाव किसी युग में देखा नहीं जा सकेगा। तो भाग्यवान हैं वो जिनका जीवन भगवान के काम आ गया। हम भगवान के काम आ गए। लोग अपनों के काम आते हैं, केवल अपने लिए जीवन गुजार देते हैं। हमारा जीवन, हमारी एजुकेशन, हमारी बुद्धि भगवान के काम आ गई। वाह, ऐसे भाग्यवान आत्माओं के क्या कहने जिन्हें भगवान भी देखकर बहुत प्रसन्न होता है। सेवा से सबको सुख मिलता है।